हाई फ्रेंड्स मैं हूँ सीमा और सीमा के आडियाज में आपका स्वागत करती हूँ तो आज हम बनाएंगे बचे हुए चावल की एक नई रेसिपी जो बहुत जल्दी बन जाती है और टेस्टी भी बनती है तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं मैं एक बाउल ले लेती हूँ पहले और उसमें डाल देती हूँ बचे हुए चावल जो एक कटोरी चावल बच गया था मेरे घर में और मैंने उसको खुला खुला कर लिया था अभी मैं यहाँ पर दो उबले हुए आलू ले लूँगी यह अच्छे से उबले हुए है इसलिए हातों से इजीली स्मैश हो रहे है अगर आलू ठीक से उबले नहीं तो उसको ना ग्रेटर की हेल्प से आप ग्रेट कर ले अब मैंने यहाँ पर ले लिये है थोड़ी पत्ता गुबी एक प्याच कटा हुआ हरा धनिया और उसके बाद में लिया है मैंने करी पत्ता करी पत्ता डालिए जरूर इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो यह सारी चीजे इसमें डाल देंगे और अच्छे से श्मैश करते हुए इसको मिलाना है मैंने यहाँ पर पैच को स्लाइस में कट कर लिया है आप छोटे छोटे स्क्वेर पीसेस में भी कट कर सकते हो और देखिए अब इसे ना हमको श्मैश करते हुए अच्छे से मिला लेना है देखिए इस तरह से अब देखिए बॉल बन रहा है कि नहीं देख लेंगे हमको इसी तरह से इसके बॉल बना लेने है बाद में लेकिन उसके पहले इसमें कुछ मसाले कर लेते तो चलिए देखते हैं क्या क्या आड़ करना है तो सबसे पहले मैं यहाँ पर डाल दूँगी एक चमज जीरा यह एक चमज डाला है मैंने उसके बाद में मैं यहाँ पर डाल दूँगी आधी चमज से थोड़ा जादा अधरक लशन का पेश जिसमें मैंने मिर्ची भी पीसी हुई है मिर्ची आप कट करके भी डाल सकते हो बाद में डाल देंगे धनिया पाउडर और उसके बाद में मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर एड़ कर देंगे यह देखिए उसके बाद डाल देंगे हम स्वादानुसर नमक नमक डालने के बाद में हम टोमेटो शॉस डालेंगे यहां पर जो किसान का मैगी का जो भी टोमेटो सॉस आपके घर में अवेलेबल हो वो आप डाल दीजिए इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है अब इसे न अच्छे से स्मैश करते हुए उसी तरह से मिला लेना है और देखे जिस तरह से में बॉल बना रही हूँ न उसी तरह से हमको सारे बॉल बना लेने है देखे एक रेडियो हो गया है दूसरा भी बना के दिखाते हूँ ये इजीली बॉल बने जाता है इसी तरह से हमको सारे बॉल बना कर रेडी कर लेने है देखिए ये सारे बॉल बना कर हमने रेडी कर लिये है अभी चलते है नेक्स्ट प्रोसेस की ओर तो यहाँ पर मैं एक छोटा बॉल ले लूँगी और उसमें डाल दूँगी तीन चम्मच बेसन अब छोटे चम्मच से ले रहे हो तो चार चम्मच ले बेसन थोड़ा कम ज़ादा हुआ तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है और इसका ना एक पतला सा घोल रेडी कर लेंगे बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं लेकिन पकोड़े वाली घोल से थोड़ा सा पतला रेडी कर लेंगे यह दिखिए इस तरह से लंस ना रहे अच्छे से इसको मिला मिला के हम पतला सा गोल रिडी कर लेंगे इतना ही पतला होना चाहिए अब ग्यास पर हमने कडाई रख दिये वहाँ पे डाल दिया है तेल उसको गरम करने के लिए रख दिया है अब क्या करेंगे ना इनमें एके करके बॉल डाल देंगे जितने बॉल आते हैं उतने बॉल इसमें डाल दे देखिए इस तरह से और इसके उपर बेशन से कोट कर ले बेशन की कोटिंग लगा ले और चमत से निकालके तेल में फ्राय करने के लिए डाल दे यह एक डाल दिया कमेंट करिए चानल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि मेरी एजी एजी रेसिपीस आप तक पहुंच सके सबसे पहले तो देखिए इसी तरह से सारे बॉल जितने आते हैं उतने हमको डाल देने हैं इसमें एक-एक करके यह बहुत ही अच्छे और फलपी बनते हैं आप इनको कड़ी के साथ में सर्व कर सकते हो या फिर सुबे का नाष्टा हो या फिर शाम की हलकी सी भूख हो आप यह बना कर फैमिली को सर्व कर सकते हो अब इने अलट पलट करके गोल्डन ब्राउन होने तक हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे देखे इस तरह से बीच-बीच में पलट ना है इनको यह मैंने चमच लिया है चमच की पीछे की साइट से मैं इनको पलट रही हूँ ग्यास को मीडियम ही अगर हाइ कर लेंगे ना तो हमारा उपर से जो कोटिंग है वो जल जाएगा और अंदर से कच्छा ही रहेगा इसलिए हमको मीडियम टू लो फ्लेम में ही इसको फ्राई कर लेना है देकि इस तरह से अलटते-पलटते रहना है और हमको इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है आप एक बार इसे जरूर ट्राई करिएगा इस डेसीपी को क्योंकि हमारे घर में तो रोजी थोड़ा ना थोड़ा बो चावल बच जाता है तो हम क्या करते है उसको एक तो फ्राई करके खाते है या फिर गरम करके खा लेते है लेकिन इस तरह की कुछ अलग चीज बनाएंगे तो फैमिली को भी पसंद आएगी और आपको भी जरूर पसंद आएगी तो देखिए ये अभी गोल्डन ब्राउन हो चुके है अब हम इनको निकाल लेते है बस इतना ही हमको तलना है आप इसे न करिए या फिर ग्रीन चटनी या फिर टोमेटर सॉस या फिर तली हुई मिर्ची के साथ एंजॉय कर सकते हो और एक बात बताओ ये बनाने के बाद में इसकी आप स्जी भी बना सकते हो वो कैसे मसाले वाली ग्रेवी रेडी कर लीजिए जैसे अपन पाटोडी के लिए या फिर मसाले वाली सबजी के लिए ग्रेवी रेडी करते है वैसी ग्रेवी रेडी कर लीजिए और उसके बाद में इनको उस ग्रेवी में डालके एक उबाल आने दीजिए आपकी सबजी रेडी हो जाएगे और टेस्टी भी लगेगी तो देखिए हमने सारे निकाल लिये हैं और हमारा नाश्टा बनके रेडी है तो आप बनाईए, खाईए, खिलाईए आप देखिए, मैं ये फोड की दिखा रही हूँ, ये अंदर से एकदम साफ्ट है और बाहर से फलपी और एकदम नरम है इस तरह से हमारा नाश्टा बनके रेडी हो चुका है तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ में तब तक के लिए टाटा, थेंक यू, बाई बाई और टेक केर